नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका। मैं आपका ज्योतिष मित्र सुधीर कुमार एक बार फिर हाजिर हूँ आपके सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर। साथियों, जैसे आपके बच्चे सिर्फ आपके ही होते हैं, वैसे ही आपके जो पितृ होते हैं वे भी केवल आपके ही होते हैं। साथियों, भगवान में और पितृ में काफ़ी फ़र्क होता है। भगवान की पूजा पाठ करने के लिए हमारे हिंदुस्तान में हज़ारों लाखों लोग होते हैं, जबकि पितृ की पूजा करने के लिए केवल और केवल आप होते हैं। जो आपके पितृ होते हैं उनकी उम्मीदें, उनकी एक्सपेक्टेशंस केवल और केवल आपसे ही होती है। तो यदि आप अपने पितरों की विशेष कृपा चाहते हैं, यदि वे आपसे नाराज़ है और आप उनकी नाराज़गी दूर करना चाहते हैं, आप यदि अपने पितरों का विशेष आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो यह वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखें। साथियों, पहली बात कि हमें अपने पितरों की तस्वीर किस दिशा में लगाना चाहिए जिससे वह हमारे लिए शुभ साबित हो। इसमें कई लोगों के अलग-अलग मत है। साथियों, कुछ लोग कहते हैं कि पितरों की तस्वीर उत्तर दिशा में लगाना चाहिए, जबकि कुछ लोगों का मत है कि पितरों की तस्वीर दक्षिण दिशा में लगाना चाहिए। साथियों, वास्तु के अनुसार, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जो दक्षिण दिशा होती है उसे यम की दिशा कहा जाता है, उसे पितृ की दिशा कहा जाता है। आपने देखा होगा कि जब भी कोई श्राद्ध कर्म होता है तो ब्राह्मण आपको दक्षिण की तरफ चेहरा कर कर बिठाते हैं। जब भी आप अपने पितरों के नाम से तर्पण करते हैं तो ब्राह्मण आपको दक्षिण की दिशा कर की तरफ मुंह कर कर, चेहरा कर कर आपको बिठाते हैं। इसका मतलब जो पितरों की दिशा होती है वह दक्षिण दिशा होती है। इसलिए आप अपने घर में दक्षिण दिशा की दीवार पर ही अपने पितरों को विराजमान करें, दक्षिण दिशा की तरफ ही अपने पितरों का मंदिर बनवाएं, तभी वह आपके लिए शुभ साबित होता है। कई लोगों का मत है कि उत्तर दिशा में रखना चाहिए, कारण कि उत्तर दिशा में यदि आप रखते हो तो पितरों की जो नज़र नज़र होती है वह दक्षिण दिशा में होती है। पर यह गलत है साथियों। कोई भी मूर्ति हो, कोई भी तस्वीर हो, वह किस दिशा में विराजमान है, किस दिशा में स्थापित है, इस बात के मायने होते हैं। वह किस दिशा में देख रही है इसके मायने नहीं होते हैं। जैसे जब आप भगवान की स्थापना करते हो तो कहा जाता है कि पूर्व दिशा में भगवान को बिठाना चाहिए। यदि आप पूर्व दिशा में बिठाते हो तो वो आपके लिए शुभ होती है, क्योंकि उनकी नज़र पश्चिम दिशा में होती है। यदि आप पश्चिम दिशा में भगवान को बिठाते हो और ये ये लॉजिक देते हो कि उनकी नज़र पूर्व दिशा में है, तो यह गलत साबित होता है। इसलिए भगवान को हमेशा पूर्व और उत्तर के कोने में बिठाएं, यानी कि ईशान कोण में या पूर्व दिशा में, और पितरों को स्थान आप दक्षिण दिशा में ही दें, ताकि पूजा अर्चना करते समय आपकी नज़र दक्षिण दिशा की तरफ हो। दूसरी बात साथियों, पितरों की तस्वीर को कभी भी अपने मंदिर में ना लगाएं।
भगवान को और पितरों को कभी भी एक साथ ना बिठाएं। ऐसा करने से जो भगवान होते हैं वे आपसे नाराज़ हो जाते हैं और जो भी आपके यहाँ बरकत है वह धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है। इसलिए कोशिश करें कि भगवान का मंदिर और आपके पितरों का स्थान दोनों दूर दूर हो, दोनों अलग अलग हो और उनकी सेपरेट तरीके से ही आपको पूजा अर्चना करना चाहिए। तीसरी बात साथियों, पितरों का स्थान आप ऐसी जगह पर दें जहाँ पर कम से कम लोगों का आना जाना हो। बाहर से आने वाले लोग जो आपके यहाँ आते हैं उनकी सीधी दृष्टि, उनकी सीधी नज़र आपके पितरों पर ना पड़ती हो। ऐसा करने से पितृ कहीं ना कहीं नाराज़ हो जाते हैं और पितरों का एक अशुभ प्रभाव आपको आपके घर में, आपको आपके जीवन में देखने को मिलता है। साथियों, आप यह कैसे पता लगाएंगे कि पितृ आपसे नाराज़ है? साथियों, यदि आपकी जन्म पत्रिका में पितृदोष है, यदि आपके पितृ आपसे नाराज़ है, तो कहीं ना कहीं आपको संतान को लेकर समस्या बनी रहती है। संतान ना होना, संतान मंद बुद्धि होना, संतान को लेकर कुछ न कुछ समस्याएं हमेशा बने रहना, यदि इस प्रकार की समस्या आप अपने जीवन काल में फेस करते हैं तो कहीं ना कहीं पितृदोष आपकी जन्म पत्रिका में है, आपके घर में पितृ आपसे नाराज़ हैं। दूसरी बात, भरपूर पैसा कमाने के बाद भी यदि आपके पास पैसा नहीं टिक पाता है, पैसा आने के बाद भी उस पैसे का रोटेशन प्रॉपर नहीं हो पाता है, तो कहीं ना कहीं आपके घर में पितृदोष का निर्माण हो रहा है, आपके पितृ आपसे नाराज़ हैं। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, पितरों को खुश करने के लिए क्या उपाय किए जाएं? मैं यहाँ पर आपको दो उपाय बता रहा हूँ जो कि काफ़ी सस्ते हैं, सुंदर है और इफेक्टिव हैं। सबसे पहली बात तो अमावस के दिन अपने सर्वपितृ के नाम से एक ब्राह्मण को आप जरूर जिमाएं, उनको खाना जरूर खिलाएं ताकि अपने पितरों की तृप्ति हो सके, उनकी संतुष्टि हो सके। उनके निमित्त एक ब्राह्मण को भोजन कराएं, साथ ही साथ कुछ दक्षिणा दें और एक नारियल पर नाड़ा लपेटकर, कलावा लपेटकर उन्हें अपने पितरों की शांति के लिए, अपने पितरों की प्रसन्नता के लिए जरूर अर्पित करें। साथियों, दूसरा उपाय, पीपल के पेड़ के नीचे हर शनिवार एक लोटा पानी आप जरूर चढ़ाएं और साथ ही साथ एक दिया घी का आप जरूर लगाएं और अपने पितरों की प्रसन्नता की प्रार्थना करें। आने वाले समय में, कुछ समय में आपको बेहतर परिणाम मिलते हुए दिखाई देंगे। उम्मीद है साथियों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।